तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि बहुत ज़्यादा सर्दियाँ पड़ने लगी हैं और सर्दियों में मन करता है कुछ एकदम तीखा तीखा और गर्मा गर्म खाने का, तो इसीलिए आज मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी बहुत ज़्यादा टेस्टी मटर मशरूम की recipe जो रेस्टोरेंट से भी एकदम टेस्टी बन के तैयार होगा और बहुत जल्दी बन जाएगा। चलिए आज की recipe बनाना शुरू करते हैं। तो तो यहाँ पे हमने लिया है फ्रेश हरी मटर, और ठंडियों में तो एकदम फ्रेश फ्रेश मटर मिलती ही है और फ्रेश मटर से ही आप सारी सब्ज़ी बनाने की कोशिश किया कीजिए क्योंकि बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और मशरूम भी मिल जाते हैं। तो यहाँ पे हमने लिए हैं मशरूम और इसे हमने बॉईल करके ऐसे कट कर लिया है और अच्छे तरीके से साफ़ भी कर लिया है। तो अब हम लोग एक नॉनस्टिक पैन ले लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे हम लोग पाँच से छः चम्मच सरसों का तेल, और तेल को अच्छे तरीके से गर्म कर लेंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा, दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ी सी दालचीनी, दो तेज पत्ता। और उसके बाद अब हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं एक से दो बारीक कटे हुए प्याज। तो अब इसे मिक्स कर लेंगे और अब हम लोग प्याज को हल्का भून लेते हैं मीडियम फ्लेम पे, जब तक कि जो प्याज है उसका कलर ना चेंज हो जाए। और जब प्याज का कलर चेंज हो जाए ना, फिर इसमें ऐड कर देंगे हम लोग एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और फिर से इसे हम लोग पका लेंगे एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। और पकने के बाद फिर इसमें ऐड कर देते हैं मशरूम को। तो ये सब्ज़ी जो है ना बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाती है। और आपको मशरूम को ना छील के अच्छे तरीके से बॉईल कर लेना है, फिर से वॉश कर लीजिएगा। इसे हम लोग मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें ऐड कर देते हैं फ्रेश मटर। इसे फिर से हम लोग मिलाएंगे और अब हम लोग ना इसको ढक देते हैं और पाँच मिनट के लिए हम लोग इसे मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे ताकि जो हमारी मटर और मशरूम है ना वो थोड़ी थोड़ी सॉफ्ट होना शुरू हो जाए। तो यहाँ पे पाँच मिनट के बाद हम लोग इसका लिड हटाते हैं और इसे आप बीच बीच में मिक्स भी करते रहिएगा कुछ इस तरीके से। और अब हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं कुछ मसाले, जैसे कि इसमें ऐड कर रहे हैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर ऐड करने के बाद दो बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, और धनिया पाउडर ऐड करने के बाद इसमें ऐड कर देते हैं हम लोग आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर इसमें ऐड कर देंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और फिर इसमें ऐड कर देंगे हम लोग सफ़ेद नमक स्वाद अनुसार। मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। और मिक्स करने के बाद अब हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं दो टमाटर का पेस्ट। तो टमाटर अच्छे तरीके से पीस लीजिएगा, फिर इसमें ऐड कर देंगे हम लोग। फिर से मिक्स कर लेंगे और अब हम लोग इसे ढक देते हैं और लो टू मीडियम फ्लेम पे छः से सात मिनट के लिए पकने देंगे। छः से सात मिनट बाद आप देख सकते हैं कि जो मसाला है वो हमारा तेल छोड़ने लगा है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही है अभी देखने में। हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं थोड़ा सा बटर और कस्तूरी मेथी। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये मटर मशरूम की सब्ज़ी बनके तैयार होती है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें हमने ऐड कर दिया है आधा चम्मच गरम मसाला, फिर से मिक्स कर लेंगे। और अब हम लोग इसे फिर से ढक देते हैं और थोड़ा और पकने देंगे दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे।
जितना आप इसे पकाएंगे ना उतना ज़्यादा अच्छा स्वाद आएगा। तो हमारा टेस्टी मटर मशरूम बनके तैयार है, लेकिन अभी हम लोग इसमें ग्रेवी बनाएंगे, तो इसीलिए हम लोग इसमें ऐड कर रहे हैं गर्म पानी। आप चाहें तो ये सूखा मटर मशरूम भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेगा। तो गर्म पानी ऐड करने के बाद इसे ढक दीजिए, दो से तीन मिनट के लिए पकने दीजिए मीडियम फ्लेम पे। और दो से तीन मिनट के बाद हम लोग इसे फिर से मिक्स कर लेंगे। इसके ऊपर ऐड कर देते हैं फ्रेश मलाई, और मलाई ऐड करने के बाद गार्निश कर देंगे धनिया के पत्ते, मिक्स कर लेंगे। और बस यहाँ पर हमारी बहुत टेस्टी ये ग्रेवीदार मटर मशरूम बन तैयार है। तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। अब चलिए इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं। और ये देखिए ये मटर मशरूम कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है देखने में और खाने में बहुत टेस्टी बना था। तो आप इसे रोटी, नान, पराठा किसी के साथ भी खाइए, चाहे तो आप इसे चावल के साथ भी खा सकते हैं। बहुत टेस्टी बनके तैयार हुआ है और ये बहुत खाने में टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जो रेस्टोरेंट में मटर मशरूम मिलते हैं ना, ये उससे भी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको हमारी आज की recipe पसंद आई है तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा, जिससे आगे हम लोग ऐसी recipe अपलोड करें तो आपको उसी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसे देख सकें। मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू और बाय बाय।